ऐसा रूप तैयार कर दिए इंडिया गठबंधन का कि भारतीय जनता पार्टी के सारे नेताओं की नींद हराम हो गई है। सभी लोग दहशत में हैं, हताशे में हैं, चाहे वो दिल्ली के नेता हों या पटना के नेता हों। कि 2021 में जनगणना नहीं कराया जाना एक बहुत बड़ी गहरी साजिश है। ये हिंदू का ढोंग रचते हैं, सबसे ज़्यादा हिंदुओं को ही धोखा देने का काम किया भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी की सरकार में।
सम्राट चौधरी कल बयान जारी किए थे कि नीतीश कुमार डरपोक हैं, वो जो है इंडिया का संयोजक क्या बनेंगे। आ, हमारे साथ बात करने के लिए Hemraj हैं जो कि जदयू के प्रवक्ता हैं, उनसे जानते हैं सर कि सम्राट चौधरी जो प्रदेश अध्यक्ष हैं भाजपा के, तो उनके द्वारा जो बयान जारी किया गया, आप क्या इस पे बोलेंगे सर?
सबसे पहले तो हम ये कहना चाहेंगे कि ये भारतीय जनता पार्टी के जो बिहार इकाई के जो प्रदेश अध्यक्ष है, मैं बार बार कहता हूँ कि उनका दिमागी संतुलन बिगड़ गया है, इसीलिए अनाप शनाप कुछ भी बकते रहते हैं। और बात रही नीतीश कुमार की, तो नीतीश कुमार जी ने बिहार से जो चिंगारी उत्पन्न किया है वो भारतीय जनता पार्टी के जो कुकृत्य है, कुशासन है, उसको उखाड़ फेंकने का वो ऐसा रूप तैयार कर दिए इंडिया गठबंधन का कि भारतीय जनता पार्टी के सारे नेताओं की नींद हराम हो गई है। सभी लोग दहशत में हैं, हताशे में हैं, चाहे वो दिल्ली के नेता हों या पटना के नेता हों।
उन्होंने तो कहा कि अपने कार्यकर्ताओं से जो है नीतीश कुमार नौटंकी करवा रहे हैं।
जनता दल यू के कार्यकर्ता, चूंकि भारतीय जनता पार्टी ने तो बीच में ऐलान किया था कि हम अपनी उपलब्धियों को, यानी नौ साल में जो उन्होंने काम किया है उस उपलब्धियों को लेकर जनता के बीच जाएंगे, तो जनता दल यू ने भी ऐलान किया कि आप कहाँ कहाँ निष्क्रिय रहे, विफल रहे, फेल रहे, उन सारी चीज़ों को हम जनता के सामने रखेंगे। आपने नौ साल पहले जनता के साथ क्या-क्या वादे किए थे और आपने क्या-क्या पूरा किया नहीं किया, इन सारी चीज़ों का खिला-, खुलासा हम जनता की अदालत में जनता के बीच जाके करेंगे। और यही कार्यक्रम चल रहा है, पोल खोल अभियान। अभी देश के अंदर जो सबसे बड़ी एक समस्या आ गई कि 2011 के बाद 21 में भारत की जनगणना होती, होनी थी, लेकिन केंद्र सरकार ने कोरोना का बहाना बनाकर 21 में जनगणना नहीं कराया, जबकि 80 से ज़्यादा देशों ने अपने देश में कोरोना काल से जूझते हुए जनगणना करा लिया। अमेरिका जैसा देश उन्नीस सौ, दो हज़ार इक्कीस में अपने देश की जनगणना करा लेता है। पाकिस्तान जैसा गरीब देश अपने देश में 2022 में जनगणना करा लेता है। लेकिन भारत की मोदी जी की सरकार एक, हम ये कह सकते हैं कि 2021 में जनगणना नहीं कराया जाना एक बहुत बड़ी गहरी साजिश है। और साजिश इस मामले में है कि चूंकि 2021 में जनगणना जब ये नहीं करा पाए तो 2026 में जो परिसीमन होना है नया, वो परिसीमन किस आधार पर होगा? हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि 2026 में संवैधानिक संकट उत्पन्न होने वाला है कि जब 2011 के बाद 21 में आप कराए ही नहीं जनगणना और 26 में कराना था 21 के जनगणना के आधार पर नया परिसीमन, तो आप किस आधार पर कराएंगे? जबकि सभी वर्गों में खासकर अनुसूचित जाति और जनजातियों में जो विधानसभा और लोकसभा में सीटों रिजर्वेशन दिया गया है, स्थान सुरक्षित है और उनकी जनसंख्या भारी तादाद में बढ़ी है, तो उस हिसाब से उनके आरक्षित सीटों की संख्या में भी बढ़ोतरी होनी चाहिए थी और लोकसभा और विधानसभा के सामान्य सीटों में भी बढ़ोतरी होनी चाहिए थी। तो जब 21 में जनगणना कराया ही नहीं तो 26 में परिसीमन कैसे होगा? तो इसी बात को रोकने के लिए, इसी पर पर्दा डालने के लिए इन्होंने कोरोना का बहाना बना करके इन्होंने नहीं कराया। तो हम ये कह सकते हैं कि भारतीय जनता पार्टी दलित और पिछड़ों का घोर विरोधी पार्टी है और उसके तरक्की को, उस, उसके विकास को देख करके ये भारतीय जनता पार्टी के अंदर जलन और खुजली पैदा होता है। तो इसलिए हम ये आगे कहना चाहते हैं कि बहुत सारी मामले आए बिहार के अंदर, भारत के अंदर। कोरोना काल में जनगणना नहीं होता है, लेकिन नए संसद भवन का शिलान्यास हो जाता है। कोरोना काल में ये बहाना बनाकर जनगणना नहीं कराते हैं, लेकिन बहुत बहुत बड़े बड़े कार्यों को ये नया रूप दे, दे देते हैं। और ये तो हम यही कहेंगे कि कोरोना के नाम पर जो इन्होंने लूट मचाया और देश के साथ जो धोखा किया, भारत की जनता इनको माफ़ करने वाली नहीं है।
सर, ये सवाल हमारा है कि 2024 में जो इंडिया का जो गठबंधन हुआ है, भाजपा को आप किस तरीके से देख रहे हैं?
भाजपा को किस तरीके से देख रहे हैं? चूंकि 9 साल में तो इन्होंने जनता के लिए कुछ किया ही नहीं। अब जनता अपने सवालों का जवाब मांग रही है। जनता पूछ रही है कि 9 साल पहले आपने रोजगार का देने का वादा किया कि हर साल 2 करोड़ लोगों को रोजगार देंगे, आपने दिया कितना? 7,22,311 लोगों को नौकरियां। आपने वादा किया था कि जो है महंगाई पर लगाम लगाएंगे, आपने महंगाई पर जो लगाम लगाया, देश की जनता देख रही है कि महंगाई कई गुना बढ़ गया भारत में, आम लोगों का जीना मुहाल हो गया। आपने कहा कि बेटियों की अस्मिता और उसकी आबरू की रक्षा करेंगे, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ का आपने जो है सगुफा नारा दिया था। और जो है क्या किया आपने नारियों के साथ, महिला पहलवानों के साथ, कि वो जो है न्याय के लिए सड़क पर भीख मांगती रही और आपने न्याय देने के बजाय जो है उस पर बर बर लाठियां बरसाए। किसानों की आय दोगुनी करने का वादा करने वाली सरकार किसानों को आत्महत्या करने पर मजबूर किया, धरना पर बैठने के लिए मजबूर किया, भूख हड़ताल करने पर मजबूर किया। किसान भी इस देश का माफ करने वाले नहीं हैं। तो हर समाज में हर वर्ग के लोगों को इन्होंने धोखा दिया है। ये हिंदू का ढोंग रचते हैं, सबसे ज़्यादा हिंदुओं को ही धोखा देने का काम किया भारतीय जनता पार्टी और मोदी जी की सरकार में। औरंगजेब के बाद ये पहला मोदी जी हैं भारत में जिन्होंने सबसे ज़्यादा मंदिरों को तोड़ने का काम किया। एक अकेला वाराणसी में, यूपी में डेढ़ सौ शिवलिंग लंका थाने में है। कहाँ से आया यह शिवलिंग? निश्चित रूप से डेढ़ सौ शिव मंदिरों को तोड़ा गया और उससे शिवलिंग निकाल करके लंका थाने में जब्त किया गया। तो ये सबसे बड़ा घोर विरोधी हिंदुओं का, सबसे बड़ा जन विरोधी ये मोदी जी की सरकार साबित हुई नौ साल के अंदर। तो इसलिए जनता इनके कारनामों से बौखला गई है और उसके विकल्प के रूप में इंडिया गठबंधन सामने आ गया है और 2024 में निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी मोदी जी की विदाई होने वाली है और एक मजबूत सरकार इंडिया की बनने वाली है।
कैमरामैन विष्णु के साथ प्रिंस कुमार, पटना।